कुछ लोगों को ऐसा लगता है <clears throat> कि कोरोना काल के बाद रिटेल इन्वेस्टर्स बड़े स्मार्ट हो गए। उन्हें ये पता है कि कब मुनाफा लेना है, उन्हें ये पता है कि कब पैसा लगाना है, तेज़ी में कितना ओवरबोर्ड नहीं जाना है, मंदी में बिल्कुल क्यों नहीं घबराना है। और ये सब हम नहीं कह रहे हैं, एक रिपोर्ट कर रही है और उसी रिपोर्ट को मैं आपके सामने रखता हूँ। उससे पहले मैंने सोचा कि हमारे एक्सपर्ट से भी एक बार ओपिनियन ली जाए। ध्यान से रिपोर्ट सुनिएगा जैन साहब और बाकी सारे लोग भी। आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ की तरफ से ऐसी एक रिपोर्ट आई है, वो ये कह रहे हैं कि रिटेल इन्वेस्टर्स कोरोना काल के बाद स्मार्ट हो गए हैं वैक्सीन लेकर, ऐसा बता रहे हैं कुशल। कुशल रिपोर्ट बता रहे हैं वैक्सीन लगवाने के बाद स्मार्ट हुए, ये मैंने अपनी तरफ से जोड़ा है। <laughs> जी कुशल बताइए।
बिल्कुल सर, लिक्विडिटी की वैक्सीन जो है भारतीय बाज़ारों को रिटेल निवेशकों ने ही दी है और शानदार ये आते हुए दिखे हैं, क्योंकि जब जब एफ पी आईज़ ने यहाँ पर बिकवाली की है तब तब हमारे रिटेल निवेशकों ने इसको सपोर्ट किया है खरीदारी कर कर। इनफैक्ट काफ़ी ज़्यादा मजबूती के साथ ये आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। एंड स्मार्ट, जैसे कि आप बात कर रहे थे, यहाँ पर गिरावट जिस तरह से जब होती है बाज़ारों में तो उस टाइम खरीदारी के अच्छे मौके ढूंढते हैं ये और ज़बरदस्त लिक्विडिटी वहाँ पर आती हुई नज़र आती है। और जब जब तेज़ी होती है या जब जब टॉप बनता है यहाँ पर रिटेल निवेशक कहीं ना कहीं यहाँ पर बिक्री भी करते हैं, तो मुनाफा वसूली भी होती है और खरीदारी निचले स्तरों पर लगातार रिटेल निवेशक करते आ रहे हैं। आईसीआईसीआई डायरेक्ट की ये रिपोर्ट है और यहाँ पर ये कह रहे हैं कि जिस तरह से वॉलेटिलिटी है इसको काफ़ी बेहतरीन तरीके से अब रिटेल निवेशक प्ले करते हुए दिख रहे हैं। इनफैक्ट पिछले तीन सालों में अगर आप देखें तो दो बड़े मार्केट फॉल हमें देखने को मिले और एक छोटा सा फॉल आया था प्री कोविड लेवल्स पर, तो उसमें भी काफ़ी अच्छी यहाँ पर इनकी ओवरऑल जिस तरह से प्रतिक्रिया रही है मार्केट को लेकर वो काफ़ी शानदार रही है। इनफैक्ट मासिक अगर आप एस I P inflows देखेंगे तो वो जहां अप्रैल 2016 में करीबन 3100 करोड़ रुपए का था मंथली इनफ्लोज, वो बढ़कर अब अक्टूबर 2022 का डेटा मैं आपको बता रहा हूँ लगभग 14,000 करोड़ रुपए हो गया। तो काफ़ी सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट्स आपको लगातार रिटेल निवेशकों की तरफ से एक तो ये आती हुई दिख रही है, तो बेहतरीन लिक्विडिटी है और स्मार्टनेस। अब स्मार्टनेस के प्ले पर आते हैं, जहां पर जो मैं दो बड़े मार्केट फॉल की बात कर रहा हूं, एक तो कोविड के टाइम पे फरवरी मार्च 2020 का वक्त था, उस टाइम पे घरेलू म्यूचुअल फंड्स में जो मासिक इनफ्लो है वो 4500 करोड़, यानी कि उस समय के पहले जो औसत 4500 करोड़ रुपए का इनफ्लो रहता था वो बढ़कर 8500 करोड़, यानी कि लगभग दोगुना हो गया था। तो गिरावट का उस टाइम सिनेरियो बना हुआ था एंड किसी की भी हिम्मत नहीं हो रही थी, ऐसा मानकर चल रहे थे, पर रिटेल निवेशकों ने काफ़ी जमकर यहाँ पर पार्टिसिपेशन किया डोमेस्टिक म्यूचुअल फंड्स में। तो ये एक इंस्टेंस हो गया। दूसरा इंस्टेंस अगर आप देखें तो जिस तरह से ऑल टाइम हाई से फॉल आता हुआ दिखा था अक्टूबर 2021 में, आपको याद होगा यहाँ पर निफ्टी ने हाई बनाया था, उसके बाद फिर से यहाँ पर जिस तरह का फॉल हुआ तो औसतन मासिक इनफ्लो 15,500 करोड़ नवंबर 2021 से लेकर जून 2022 तक होता हुआ दिखा था, जबकि उसके पहले अगस्त से अक्टूबर के जो टाइम पीरियड था उसमें केवल 3,000 करोड़ रुपए का ये आंकड़ा था। तो सीधा सीधा पाँच गुना आप लगभग कह सकते हैं कि यहाँ पर मंथली इनफ्लोज रिटेल निवेशकों की तरफ से डोमेस्टिक म्यूचुअल फंड्स में आता हुआ दिखा। और जो छोटी गिरावट का सिनेरियो है उसमें जून 2019 से जुलाई 2019 तक था, तो दो तीन महीने का ये औसतन गिरावट रही थी और यहाँ पर भी इनफ्लोज 5000 करोड़ से बढ़कर मंथली 8300 करोड़ रुपए का हो गया था। तो ये तो हो गई गिरावट में खरीदारी के मौके, बट तेजी में बिकवाली भी की है इन्होंने। इसमें सबसे पहला है जो Post Covid रैली हुई थी जुलाई 2020 से फरवरी 2021 तक, वहां पर यहाँ पर 5850 करोड़ रुपए प्रति महीने का औसतन आउटफ्लो भी आपको आता हुआ दिखा था। तो ऐसा नहीं है कि गिरावट में वो खरीद रहे हैं और ऊपरी स्तरों पर बेच नहीं रहे हैं। तो यहाँ पर क्लियर कट इन्होंने ये फाइंड आउट किया कि यहाँ पर बिकवाली भी हो रही है। ऑल टाइम हाई के करीब भी जब थे तब भी वहाँ पर पिछले तीन महीनों में, ये जो अगस्त से 2022 से अक्टूबर 2022 का टाइम फ्रेम है, पिछले तीन महीनों में औसतन 5,900 करोड़ रुपए प्रति महीना ये आता हुआ दिखा है, जबकि उसके पहले ये 15,500 करोड़ रुपए का आंकड़ा था। तो सीधा सीधे यहाँ पर वन थर्ड ये फिर से ये फिगर होता हुआ दिखा है। तो क्लियर कट तेजी में बिकवाली और गिरावट में खरीदारी, स्मार्ट रिटेल इन्वेस्टर।
गजब।
गजब सर। मतलब देखिए लोज पर खरीदा है।
मतलब इनके लिए तो मूवी बननी चाहिए, उसका टाइटल होना चाहिए आप तो ऐसे ना थे, है ना?
हाँ। <laughs> हाँ।
मतलब एक ज़माना था जब मतलब
बिल्कुल सर,
हम्म।
है ना, अच्छा दूसरों की छोड़ो, हमारे खुद की मैं बताता हूँ, हमारे तीन चार दोस्त ऐसे होते थे ब्रोकिंग इंडस्ट्री में, जिनके यहाँ जब रिटेल का भारी भरकम पेन या अब खरीदने की लिमिट ख़त्म फुल, और झगड़ा ऐसा सारे ब्रांच वाले रिटेल क्लाइंट झगड़ा, हमको लिमिट दो हमको लिमिट दो, ऐसे संकेत जब आते हैं समझ लेना बाजार टॉप आउट हो रहा है।
हम्म। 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 हाँ।
और जिस समय सबका पोजीशन कट रहा है, मार्क टू मार्केट लॉस, भर नहीं पा रहे नुकसान, माल बिक रहा है, वो बॉटम होता था। पहले पूरा कंप्लीट ये सिनेरियो था, इस बार ये पूरा बदल गया, पूरा बदल गया।
हम्म। पूरा बदल गया।
इतनी स्मार्टनेस आ गई कि उसका रीज़न है दीप, दो रीज़न है। एक, पहले क्या था, खाली है ना मार्केट को खाली क्विक मनी स्पेकुलेशन के लिहाज से लोग पैसा लगाते थे कि चलो लिया फटाफट बेच दिया ये वैसा वैसा, तो उस चक्कर में फंस जाते।
हम्म। यस।
और वो आते कब, जब मूड बहुत अच्छा हो तब आते थे, मूड ख़राब हो तो बेचना है।
हम्म। हम्म।
इस बार क्या हो गया कि लोगों को समझ में आने लगे कि इसको इन्वेस्टमेंट के तौर पर देखें।
हम्म।
एक दूसरा, इस बार एक बड़ा फ़ायदा ये हो कि रैली जो बनी साढ़े साढ़े सात हज़ार से निफ्टी पे, वो लंबी और सस्टेनेबल थी।
यस।
तीसरा, हर डिप के बाद बाजार ने वापस और नया हाई बनाया, तो लोगों का कॉन्फिडेंस बना, बना रहा है इसमें।
हम्म।
और चौथा, फर्स्ट टाइम मैं आपको बताऊं, मुझे खुद को जर्नलिज्म करते करते कितना सत्रह अठारह साल हो गए बिजनेस जर्नलिज्म में।
जी। हम्म।
आज से सात आठ साल पहले, दस साल पहले अगर मैं किसी भी तरह के एजुकेशनल शोज़ बनाता था, है ना, आप बिलीव नहीं करोगे, कोई देखने नहीं आता था, मतलब टीआरपी नहीं आती थी उसकी।
हम्म। हम्म। नहीं आती थी, बिल्कुल।
आज ऐसी सिचुएशन है कि हम एजुकेशनल शोज़ बनाते हैं, लोग उसको बहुत अप्रिशिएट करते हैं, पढ़ते समझते हैं, तो रिटेल इन्वेस्टर्स ने अपना इंटेलेक्चुअल लेवल बढ़ा लिया।
बिल्कुल सर। यस।
मतलब अब खाली सुनी सुनाई बातों पे नहीं,
हम्म।
करेक्ट।
पढ़ना है, सीखना है, समझना है, ऐसा है तो क्यों है, चार्ट से तो चार्ट्स में किस तरह से होता है, डेरिवेटिव के डेटा क्या होते हैं, फंडामेंटल क्या होते हैं।
हम्म। इनफैक्ट आपकी जो एफ एन ओ पाठशाला है, कितने लोग उसकी वो करते हैं, उसमें सबसे ज़्यादा वो है।
अच्छा, उसमें एक चीज़ बहुत मज़े की बात बताऊँ, एफ एन ओ की पाठशाला में मुझे एक बार है ना फेसबुक पे या ट्विटर पे, मुझे याद नहीं, एक मैसेज आया मुझे, आ,
हाँ। हम्म। हम्म।
एफ़ की पाठशाला की, सर आपका ये जो एपिसोड नंबर ये है, इस एपिसोड नंबर में इतने मिनट पर ऑडियो ग्लिच है, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो और उसमें उन्होंने लिखा कि मैं पेशावर पाकिस्तान में रहता हूँ और वहाँ से लिखा, तो मुझे थोड़ा सरप्राइज हुआ।
हम्म।
मैंने कहा कभी कभी ऐसा होता है ना आपको ऐसा लगा।
हम्म।
तो मैंने उनको पूछा आप वाकई में पाकिस्तान में रहते हैं?
हम्म।
बोले हाँ। मैंने कहा कि फिर उन्होंने उनका जो प्रोफाइल भेजा उसमें दिख रहा था। फिर उन फिर उन्होंने मैंने बोला तो आप वहाँ ये देखते हैं? तो बोले सर इन्वेस्टिंग तो सब जगह सेम है।
सेम प्रिंसिपल्स तो सेम।
हम्म।
हाँ, फिर मैंने जाके चेक करवाया, एग्जैक्टली उस एपिसोड नंबर में तेरहवें मिनट पर ग्लिच निकला।
हम्म।
फिर हम ठीक है। सो कहने का मतलब ये कि लोग, आप अगर ढंग के एजुकेशनल शोज़ बना रहे हैं तो सब जगह लोग देख रहे हैं।
हम्म। देखेंगे।
आज कितने यूट्यूबर्स आ गए, कितने इन्फ्लुएंसर्स आ गए हैं, वो इसी वजह से बताऊँ कि लोगों में भूख है।
हम्म। यस। हम्म।
सो ये पूरी की पूरी क्रेडिट दो चीज़ों को जाती है, एक रिटेल इन्वेस्टर्स की भूख, ज्ञान की भूख, और दूसरा उनका पेशेंस और भरोसा।
जी। हम्म। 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 हम्म।
इन्होंने कमाल किया। इसलिए अब की बार है ना, जब भी आपको लगे कि जैसे पहले रिटेल इन्वेस्टर की तरह जो होता था, अब एफ आई को देख लेना।
देख
<laughs> जब एफ आई बेच जाते तो बॉटम बनता है, जब एफ आई लेने आते तो टॉप होता है।
टॉप होता है।
लेने आए टॉप होना हो, बेचने जब आए तब बॉटम जरूर होता है।
हम्म। तब बॉटम आ रहा है।
जैन साहब की विशेष टिप्पणी इस पूरे मामले पर। जी जैन साहब।
बिल्कुल अनिल जी, मैं <clears throat> आपने काफी चीजें बोल दी, जैसे कि पाठशाला, मतलब आपकी सारी पाठशाला इंक्लूडिंग मस्ती की पाठशाला, मैं तो ये बोलूंगा गजब का एजुकेशन दिया है। दूसरा देखिए, ये जो जेनजी है, वाकई में मतलब मैं भी इतने फोन्स और इतने पिछले दो साल में कभी रिसीव नहीं किया, इतने साल आज आपको जैसे सोलह सत्रह साल में, मुझे भी आज पंद्रह सोलह साल पूरे टीवी पे आते हुए हो गया। शुरुआत कमोडिटीज से की थी और अब इक्विटीज में फुल टाइम आ रहे हो, रोज आ रहे हैं। इनफैक्ट मेरा शायद रिकॉर्ड ही बन जाएगा कोई भी बिजनेस चैनल पे without any single day break पौने दो साल तक, पौने तीन साल तक कंटिन्यूअसली आना, एक विदाउट एनी सिंगल एब्सेंट, तो मेरी तो रिकॉर्ड बनाने की इच्छा है अनिल जी। और जिस तरीके से हमने हमारे प्रोग्राम को क्यूरेट किया है, देखिए आप एसपीएल मिड कैप्स मुझे याद है, आप कोरोना के बाद की बात करें, इक्कीस छह दो हजार बीस को स्टार्ट हुआ। मैंने जैन साहब के जेम्स मुझे याद है सत्ताईस सात दो हजार बीस को स्टार्ट हुआ। ऐसे करके कई सारी चीजें, और फिर बाद में जो रेगुलेटर का रोल रहा है वो भी बहुत सराहनीय। मैं ये कहूंगा कि जो सिस्टम में जो लिवरेज थी और अननेसेसरली जो स्पेकुलेशन था वो काफी कम हुआ है। तो सेबी ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया, एक्सचेंजेस बहुत जबरदस्त रोल प्ले कर रहे हैं, फिर Zee Business, इनफैक्ट बाकी चैनल भी कर रहे होंगे, बट मैं तो अपनी चैनल की बात करूंगा और सबसे ज्यादा जिस तरीके की हम मेहनत कर रहे हैं, और ये और प्लस हमारे जो पैनलिस्ट है, सब लोगों ने अपने चैनल के माध्यम से या अपने सोशल मीडिया हैंडल्स के माध्यम से और सेमिनार्स कॉन्फ्रेंसेस में जिस तरीके से अवेयरनेस फैलाई है, ये तो और फैलेगा। और गजब के मतलब इस बार जो लोग आते हैं जो इंजीनियरिंग कर रहे हैं, मेरे यहाँ कई बार इंटर्न्स आते हैं ग्रेजुएशन वाले, उन लोगों से बात करना मुश्किल हो जाता है जिस तरीके की वो लोग, जिस लेवल ऑफ वो लोग की जो रिसर्च है। तो मेरे हिसाब से तो hats off to the whole ecosystem and ये तो और बढ़ने वाला है।
बात तो सही कही है जैन साहब ने, एकदम हंड्रेड परसेंट सबका कंट्रीब्यूशन है। सबसे बड़ी बात कंट्रीब्यूशन सबका कुछ नहीं है, जो है जितना है अलग बात है, खुद का सबसे ज़्यादा है।
सबसे ज़्यादा है।
अगर आप में सीखने की भूख है, आप में पेशेंस है, आप में कन्विक्शन है, आप में भरोसा है, तो आप पैसा बनाएंगे। ये बाज़ार बार बार प्रूव कर रहा है।
I think इसमें एक, एक योगदान वो भी है जो आ, आपने एक मुहिम चलाई थी, नहीं लेना है, नहीं लेना है, नहीं लेना है, उसके बाद short blast S I P.
हम्म short blast, हाँ
I think वहां से लोग सीख गए कि पैनिक में अगर आप भरोसा रखते हैं तो वेल्थ वहां से बनती है।
खरीदना चाहिए, करेक्ट। लेकिन दीप, ये कोई हमने पहली हम पहले और आखिरी आदमी थोड़ी जिन्होंने ये समझाने की कोशिश की।
ये हाँ, बट जिस तरह से समझाया था सर उसका इफेक्ट हुआ।
हाँ
इसलिए आप देखिए ना, जून के बॉटम में लोग खरीद रहे थे, एस I Ps अपनी बरकरार रखी उन्होंने, वो वहीं से वो कॉन्फिडेंस आया।
हाँ खरीद, एब्सोल्युटली बढ़िया। मैं मुझे इस बात की खुशी कि फर्स्ट टाइम हमारी रिटेल इन्वेस्टर्स फ्रेटर्निटी जो है सही टाइम पे तेज़ी में आई।
तेजी में आई, एग्जैक्टली।
जब आपका इंडिया टेक ऑफ कर रहा है, आप देखो पूरे ग्लोबल मार्केट में हालत क्या है, हम कहाँ हैं।
हम्म
सो उस समय नहीं तो हर बार ये होता था, आते थे पैसे दे के जाते थे, आते थे पैसे दे, फिर कसम खाते रहो, भगवान कसम वापस नहीं आऊँगा, और नहीं आते थे।
हाँ एग्जैक्टली, हम वापस नहीं आएंगे। हाँ, बहुत बहुत समय तक
उसमें 75 परसेंट वापस नहीं आते थे, 25 परसेंट वापस इकट्ठा करके आते थे, फिर देते थे, फिर जाते थे, फिर नहीं आऊँगा, है ना। फिर वो पाँच सात साल बाद वापस पैसे जमा करके आते थे, फिर नुकसान करते थे, वो होता था।
वो होता था,
लेकिन अब टचवुड बढ़िया है।
बड़ा रखा बिल्कुल।
जी कुणाल जी की विशेष टिप्पणी। जी कुणाल जी।
अनिल जी देखिए, मैं कई सारे निवेशकों से विशेष रूप से जिनको अनिल जी कोविड वॉरियर्स आप कह सकते हैं या जो जिनको भारत के रॉबिन हुड आप कह सकते हैं, अनिल जी ये जो ट्रेडर्स हैं अनिल जी, इनकी इनकी आप कई बार बौद्धिक क्षमता को लोग कम आंकते हैं, लेकिन अनिल जी एक बात मैं आपको कहना चाहता हूं कि जो नए ट्रेडर्स जुड़े हैं अनिल जी कोविड के बाद, सबसे पहली बात अनिल जी सब मेहनत करने के लिए तैयार हैं, किसी को शॉर्ट टर्म गेन्स नहीं चाहिए, सबको सस्टेनेबल इनकम चाहिए और उसके लिए अनिल जी सीख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं, चार्ट्स देखते हैं, लगातार Zee Business देखते हैं, सारे एपिसोड्स देखते हैं। तो अनिल जी ये सब उनकी मेहनत का नतीजा है कि अनिल जी ये जो परफॉर्मेंस आप बता रहे हैं, तो अनिल जी बहुत ही अच्छी जानकारी आपने दी अनिल जी, बहुत वास्तव में बड़ा दिल खुश हुआ अनिल जी आज।
बिल्कुल अच्छा लगता है जब हमारे यहाँ के बाज़ारों में, हमारी यहाँ की कंपनियों में, हमारे यहाँ के निवेशक पैसा बनाएं और पैसा कमाएं। नहीं तो वही है, बाहर वाले आ रहे हैं, लगा रहे हैं पैसा, यहाँ से लेके जा रहे हैं। मेहनत हमारे यहाँ के इंडस्ट्रीज करते हैं, मेहनत हमारे यहाँ की कंपनियाँ करती है, यहाँ के प्रमोटर करते हैं, मुनाफा हमारे से बनता है।
हम्म
ज़्यादातर कंपनियाँ हमारे यहाँ हम, हमें बेचती है सामान, प्रोडक्ट, सर्विसेज, वो पैसा बनाती है, ले जाते हैं फॉरेनर्स।
हम्म फॉरेनर्स।
आओ अब लेके, अब जब तुम बेचते हो तब हमारे तीसरी महाशक्ति, ऐसे थोड़ी नाम मिला है तीसरी महा, तीसरी महाशक्ति हमारी जो कमाल कर रही है।
हम्म हम्म।
जय हो। हिलना डगमगाना मत, कभी कभी झटके लगेंगे बीच में। हाँ।